हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी एग्ज़ाम में एक अक्टूबर को है और अभी हमारे एग्ज़ाम में सेवन डेज या एक हफ्ते बचे हुए हैं। तो एक हफ्ते में हमें क्या करना चाहिए, कैसे रिवीजन करना चाहिए, आज हम और किन किन तथ्यों का रिवीजन करना चाहिए, उन तथ्यों के बारे में हम देखेंगे। तो आइए देखते हैं। तो पहला हमारा यूनिट वन है। यूनिट वन में हमें क्या पढ़ना है, तो यूनिट वन में सभी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 25 से 30 क्वेश्चन यूनिट वन से ही पूछे जाते हैं। कि यूनिट वन हमारा थिंकर से रिलेटेड है, जिसके अंतर्गत हमारा दुर्खीम, मैक्स वेबर, कार्ल मार्क्स, समाजशास्त्री सिद्धांत के अंतर्गत Malinowski, Radcliffe Brown, Parsons, R K Merton, Levi Strauss, संरचनात्मक संरचनावाद, व्याख्यात्मक निर्वचनात्मक परंपराओं से संबंधित G H Mead, Karl Mannheim, Alfred Schutz, Harold Garfinkel, Erving Goffman या क्लिफर्ड गिट्स ये हैं। इनके अलावा उत्तर आधुनिकता, आधुनिकतावाद या उत्तर संरचना या उपनिवेशवाद से हमारे Michel Foucault, Pierre Bourdieu, Edward Said, Jurgen Habermas, Giddens और कैसल्स हैं। और भारतीय चिंतकों में है महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, राधा कमल मुखर्जी, घुरिये, एम एन श्रीनिवास और इरावती कर्वे। तो इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और इन सबको बेशक आज तक हम सब पढ़ चुके हैं, लेकिन हमें यहाँ रिवीजन के पर्पज से देखना है और जो नोट्स हमने बनाए होंगे आप लोगों ने, हमें उन्हीं नोट्स से पढ़ना है, ना कि हम इनके बारे में किताब से पढ़ सकते हैं। तो इन्हें हम ठीक से अपना रिवीजन करेंगे और इनसे संबंधित पुस्तकें, पुस्तकों को सीक्वेंस वाइज देखना है। जैसे कौन सी पुस्तक सबसे पहले आई है, सन वाइज देखेंगे तो क्योंकि क्वेश्चन पूछ लेते हैं सीक्वेंस में अटेंड करेंगे, क्योंकि पिछली बार देखिए आपका मर्टन और दुर्खीम और इनसे भीमराव अंबेडकर से संबंधित सीक्वेंस के लिए क्वेश्चन पूछे थे। इसके अलावा हम यूनिट दो में पहुंचते हैं। यूनिट दो में हमें क्या पढ़ना है, तो यूनिट दो है हमारा सामाजिक शोध एवं प्रविधियाँ से संबंधित यूनिट दो हमारा सम्मिलित करता है, जिसके अंतर्गत हमें निजातीय शोध की जो विधियाँ हैं उन्हें देखना है। और वैसे भी हम शोध पढ़ेंगे तो हमें आधा तो हमारा पेपर वन से ही कवर हो जाएगा, लेकिन निजाती शोध में कौन-कौन सी विधियाँ हैं, सहभागी अवलोकन, इन सबसे संबंधित देखना होगा उसलिए। और ज्ञान मीमांसा, आचार शास्त्र एवं राजनीति से संबंधित फैक्टों को एक बार अच्छे से रिवीजन करना है। अब पहुँचते हैं यूनिट थर्ड में। यूनिट थर्ड जो हमारा है वह समाजशास्त्री अवधारणाएं और संस्थाएं सम्मिलित हैं। तो इनमें सामाजिक संरचना, परिस्थिति, भूमिका, मानव एजेंसी, ये सब सम्मिलित हैं। विवाह, परिवार, नातेदारी, अर्थव्यवस्था जैसी संस्थाएं सम्मिलित हैं, जिनके मामले में आप पढ़ चुके हैं और इन्हें अगर आपने नोट्स बनाए हैं तो आपको अच्छे से नोट्स को एक बार रिवीजन करना है। इसके बाद आते हैं हम यूनिट फोर में। यूनिट फोर हमारा सम्मिलित करता है ग्रामीण एवं नगरीय रूपांतरण या ग्रामीण और नगरीय समाज के विकास से संबंधित इसमें अवधारणाएँ हैं। इससे भी रिलेटेड पाँच से छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिन्हें हमें अच्छे से रिवीजन करना है। खास करके हमें इन सब फैक्टों में क्या देखना है, डिफिनीशन, किसने क्या कहा है, इसके बारे में हमें अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा यूनिट पाँच में, यूनिट पाँच के अंतर्गत है राज्य, राजनीति एवं विकास, जिसमें हमारा जनजातीय राज्य, उस समय के अधिकारी तंत्र, वर्तमान के अधिकारी तंत्र, भ्रष्टाचार, लिंग विकास, लिंग विकास अर्थात लिंग से संबंधित क्वेश्चन पूछा ही जाता है। लिंग विभाजन जैसी समस्याओं से अंतर्राष्ट्रीय विकास और उनके विकास का क्या प्रभाव पड़ा, इन सब तथ्यों से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला है, हमें रिवीजन ऐसे ही अपने नोट्स करने हैं। यूनिट नंबर छः, यूनिट नंबर छः से हमें क्या देखना है, यूनिट नंबर छः में प्रमुखतः अर्थव्यवस्था है। अर्थव्यवस्था के अंतर्गत विनिमय, विनिमय जो कि महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो विनिमय के बारे में जॉर्ज होमन्स, अल्फ्रेड शुल्ट्ज, मैलिनोवस्की, इन सब की अवधारणाओं को एक बार हमें अच्छे से पढ़ना है। और इसके अलावा बाजार, बाजार से संबंधित कुछ तथ्य होंगे, उनके बारे में भी भूमिकाओं को देखना है। और श्रम विभाजन, यूनिट छः का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है श्रम विभाजन, विनिमय, बाजार और वैश्विक कारोबार, अर्थव्यवस्था और ई वाणिज्य, इनसे संबंधित अपने नोट्स को रिवीजन करना है। अब आते हैं यूनिट नंबर आठ सेवन में। यूनिट नंबर सेवन हमारा पर्यावरण एवं समाज से संबंधित है। तो पर्यावरण समाज से मुख्यतः हमें डेट्स, जो कि पर्यावरण दिवस है, उनके डेट हमें मालूम होना चाहिए और जो कन्वेंशन पर्यावरण से संबंधित हुए हैं उनसे संबंधित जानकारी हमें थोड़ी बहुत पढ़ लेनी चाहिए और वर्तमान में मनाए गए पर्यावरण हैं उनके थीम्स भी हमें पता होना चाहिए लास्ट टाइम रिवीजन के समय, जो कि पूछे जा सकते हैं, जो कि हमारा पेपर वन और पेपर टू की लिए दोनों के लिए अनिवार्य है। क्या क्या नीतियाँ बनी हैं और किस सन में नीतियाँ बनी हैं, मुख्यतः सन हमें याद करना जरूरी है। अगला है यूनिट नंबर आठ। यूनिट नंबर आठ के अंतर्गत हमारा शामिल किया जाता है परिवार, विवाह, नातेदारी के सैद्धांतिक उपागम, संरचना प्रकारवादी, वैवाहिक बंधन, संस्कृति, गति, विरासत, अधिकारी, प्राधिकार, विवाह के बदलते स्वरूप, पारिवारिक कानून, घरेलू हिंसा, महिलाओं के प्रति अपराध, ऑनर किलिंग जैसी समस्याओं के बारे में दिया है, जिनसे संबंधित रिलेटेड नियम और कानून क्या है, कब उनसे संबंधित एक्ट पारित हुए हैं, ये सब हमें याद होने चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर इस सेक्शन से एक्ट ही पूछे जाते हैं, मैचिंग करने के लिए दे दिया जाता है और प्रत्येक यूनिट से कम से कम तीन से चार क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। अगला है यूनिट नंबर नौ। यूनिट नंबर नौ में हमारा है विज्ञान और प्रौद्योगिकी। तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित अभी तक जो नीतियाँ आई हैं उनके बारे में थोड़ी सी बहुत जानकारी हमें रखनी चाहिए और कब पारित हुई हैं, उनका प्रमुखता क्या उपयोग है, इन बारे में जानकारी होनी चाहिए। आज बदलते स्वरूप में परिवार की संबंध में प्रौद्योगिकी का, का क्या है और ई शासन से कैसे प्रौद्योगिकी उपयोग किया जा रहा है, इन सब तथ्यों के बारे में हमें थोड़ा जानकारी होना चाहिए। अगला है सांस्कृतिक यूनिट दस, जो कि हमारा आखिरी यूनिट है। इसके अंतर्गत सांस्कृतिक और सांकेतिक रूपांतरण है, जिसमें सांस्कृतिक प्रतीकों, धार्मिक अनुष्ठान, प्रथा, संस्कृति, नैतिक अर्थव्यवस्था, औपचारिक एवं अनौपचारिक संस्थाएँ, इन सब के बारे में चर्चा किया गया है, जिससे संबंधित हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। संस्कृत और पर्यावरण की क्या भूमिका है, इस संबंधित तथ्यों के बारे में हमें पता होनी चाहिए। और कई तरह की जो संस्थाएँ हैं उनकी भूमिकाओं में किस तरह से परिवर्तन आ रहा है वर्तमान समय में, इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जो हमने नोट्स बनाए होंगे उन्हीं से हमें रिवीजन करना है, न कि किताब खोलकर यूनिट वाइज यूनिट वाइज पढ़ने लगना है। तो हमें केवल रिवीजन करना है अभी इस समय, केवल रिवीजन एंड रिवीजन और प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस के लिए आप हमारा क्विज टेलीग्राम चैनल, क्विज के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जिसमें नाइन ए एम और nine P M daily quiz करवाया जा रहा है, जिसमें आपको डेली डेढ़ सौ से अधिक क्वेश्चन दिए जा रहे हैं टेस्ट के लिए। तो आप अपने आप को टेस्ट मेजरमेंट कर सकते हैं। तो यह वीडियो बनाने का पर्पज़ यही था कि हमें लास्ट टाइम रिवीजन कैसे करना है और किन किन टॉपिकों पर अधिक ध्यान देना है रिवीजन के तहत। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।